नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूँ। क्या आप इंग्लिश बोलना चाहते हैं? जी हाँ, बोलना चाहते हैं, तभी तो आप इस video में आए हैं। क्योंकि आपको यदि इंग्लिश बोलना है तो आप बहुत सारे वर्ड्स, बहुत सारे सेंटेंसेस आप याद करते हैं, वो तो याद करना जरूरी है, लेकिन यदि आप पैटर्न से याद करेंगे जो आज मैं आपको बताने वाला हूं, उससे आपको इंग्लिश बोलने में आसानी होगी, क्योंकि यहाँ पे कुछ पैटर्न्स के अनुसार आपको मैं यहाँ पे इंग्लिश बोलना सिखाने वाला हूँ। और इस प्रकार के बहुत सारे पैटर्न्स होते हैं जिसका यूज आप करेंगे फ्यूचर में, जो मैं आपके लिए video लेकर आऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कौन-कौन से पैटर्न्स हैं, यानी किसका इसका हम यूज करेंगे जिससे आपको इंग्लिश बोलने में आसानी होगी। तो चलिए हम आज हम सीखने वाले हैं लेट्स का यूज। लेट्स का प्रयोग करके हम कौन-कौन से, अ, सेंटेंसेस को किस प्रकार से बोल सकते हैं लेट्स का यूज करके। उसी प्रकार से लेट, लेट्स और लेट दोनों का यूज करेंगे। फिर प्रिफर, प्रिफर यानी क्या होता है, इसका यूज हम करेंगे सेंटेंस में। प्रिफर कब यूज करते हैं आपको पता चलेगा। उसी प्रकार से would like to, would like to इसका यूज हम सीखने वाले हैं। आप डेली जो, अ, नॉर्मल जो बोलते हो, आप बोलचाल की भाषा में जो यूज करते हो, उन सभी में ये यूज होता है, लेकिन इंग्लिश में आपको समझ नहीं आ रहा है, अभी जब बताऊंगा तो आपको इजी लगने लगेगा। उसी प्रकार से अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग यानी होता है के अनुसार, इसे हम कैसे यूज करेंगे देखिए, बहुत मजा आने वाला है। In front, in front of यानी होता है किसी के सामने। तो चलिए इसका यूज करके देखते हैं, जिस प्रकार से लाइन से लिखा है वैसे ही हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं लेट्स का यूज। लेट्स या फिर लेट, लेट्स या लेट का यूज हम कब करते हैं? हम करते हैं जब हम किसी को कुछ, मान के चलिए हम किसी को कुछ सलाह देते हैं कि चलो ये करते हैं, आदेश देते हैं, समझ लीजिए चलो यहाँ चलते हैं, चलो मूवी देख लेते हैं, चलो इंग्लिश पे बात करें, है ना, आ, चलो घूमने चलते हैं, दुकान से कुछ खरीद लेते हैं, तो कुछ चीज कर लेते हैं या कुछ करें, ऐसे आप किसी को एडवाइस दे रहे हो तो वहां पे हम क्या करते हैं, लेट्स का यूज करते हैं। इसी प्रकार से मुझे खाने दो, बोलने दो, मेरा काम करने दो, और उसे सवाल करने दो, उसे यहाँ आने दो, जाने दो, इस प्रकार दो दो वाले जब आते हैं ना तो हम वहां पे लेट का यूज करते हैं, लेट का। चलिए लेट्स और लेट दोनों का यूज देखते हैं। सबसे पहले लेट्स का देख लेते हैं। जैसे देखिए चलो यहाँ से चलते हैं, जैसे आप बोर हो गए, आप बोल रहे हो चलो यहाँ से चलते हैं, तो आप क्या बोलोगे, आप लेट्स का यूज करोगे, लेट्स गो फ्रॉम हियर। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि फर्स्ट फॉर्म का यूज हो रहा है, कोई गोइंग गोइंग का यूज नहीं हो रहा है, फर्स्ट फॉर्म का यूज होगा। Let's go from here, from यानी से, हियर यानी यहाँ, चलो यहाँ से चलते हैं। उसी प्रकार से आओ घर पर मूवी देखते हैं, तो आप क्या बोलोगे, let's watch the movie at home. At home, घर पर तो इन होम नहीं आएगा, एट होम आएगा। लेट्स, यहां पर भी लेट्स, कुछ चीज करते हैं तो देखिए लेट्स का यूज। उसी प्रकार से चलो कुछ नया करते हैं, अरे वही वही करके बोर हो गया, चलो कुछ नया ट्राई करते हैं, घूमना फिरना खाना, बोलते हैं चलो कुछ नया करते हैं। तो देखिए let's do something new, something यानी कुछ, न्यू यानी नया, लेट्स डू चलो करते हैं, लेट्स डू, यहाँ पर भी लेट्स का यूज आपने देखा।
आओ इस बारे में सोचते हैं। Let's think about it, let's think, चलो सोचते हैं। अब लिखा हुआ है इसके बारे में, तो इसके लिए हम इट के यूज करेंगे, अबाउट यानी के बारे में। तो देखिए आपका सेंटेंस बन गया लेट्स थिंक, चलो सोचते हैं, अबाउट इट, इसके बारे में या उसके बारे में। ये हो गया आपका। उसी प्रकार से देखिए, चलो उससे मिलने चलते हैं। तो आप बोल रहे हो ना किसी को कुछ चीज करने के लिए, तो बोल रहे हो आप उसे, चलो उससे मिलने चलते हैं। लेट्स गो, चलो चलते हैं। मिलने, टू मीट, उससे, हिम, हिम यानी उससे। यदि वही कोई महिला होती, स्त्री होती, लड़की होती तो हम हर कहते, ठीक है। Let's go to meet her, ऐसे इस प्रकार से। क्लियर हो गया। तो लेट्स का यूज अभी आगे बढ़ते हैं और देखिए, आओ डांस करते हैं। अरे यार चलो नाचते हैं, ऐसे बोलते हैं ना, तो क्या बोलोगे? लेट्स डांस, लेट्स डांस। बस आपको इतना ही बोलना और कुछ नहीं करना है। चलो गाना बजाते हैं, म्यूजिक ऑन करना, गाना बजाना, तो आप क्या बोलोगे? Let's play the music, let's play the music. अब प्ले यानी खेलना होता है, लेकिन सॉन्ग को बजाने को भी हम प्ले प्ले द सॉन्ग ऐसे बोलते हैं, या प्ले द म्यूजिक, इस प्रकार से। चलो गाना बजाते हैं, let's play the music, let's, let's कुछ चीज करते हैं, ते हैं, ते हैं, ते हैं, आप देख रहे हैं। उसी प्रकार से चलिए देखते हैं, आओ अंग्रेजी में बात करें या फिर आओ अंग्रेजी में बात करते हैं। चलो अंग्रेजी में बात करते हैं, उसे आप कैसे बोलोगे? लेट्स टॉक, चलो बात करते हैं। टॉक यानी बात करना, इनटू इंग्लिश यानी अंग्रेजी में, लेट्स टॉक इनटू इंग्लिश, चलो अंग्रेजी में बात करते हैं, ऐसे। उसी प्रकार से चलो कुछ पढ़ें या फिर चलो कुछ पढ़ते हैं, दोनों का मीनिंग वही है। वर्ड का आप पढ़े बोलो चाहे पढ़ते हैं, मीनिंग वही है। चलो कुछ पढ़ते हैं या फिर चलो कुछ पढ़ें, ऐसे बोल रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है, देखिए, let's read something, let's read, चलो पढ़ते हैं, समथिंग यानी कुछ, चलो कुछ पढ़ते हैं, इस प्रकार से। और देख लेते हैं, आओ घर पर मूवी देखते हैं, चलो घर पर मूवी देखते हैं, तो आप क्या बोलोगे? Let's watch the movie at home. ठीक है, ये शायद रिपीट हो गया। और देखते हैं, आओ उस दुकान से कुछ खरीद लें, चलो उस दुकान से कुछ खरीद लेते हैं, ऐसे बोलते हैं ना हम, चलो उस दुकान से ले लेते हैं, तो उसे आप क्या बोलोगे? लेट्स बाय, चलो खरीद लेते हैं, समथिंग यानी कुछ, चलो कुछ खरीद लेते हैं, कहां से? उस दुकान से। तो फ्रॉम, फ्रॉम यानी से, दैट शॉप, उस शॉप यानी दुकान, उस दुकान, तो let's buy something from that shop, आओ उस दुकान से कुछ खरीद लेते हैं। आप ऐसे ही बोलोगे ना, चलो उस दुकान से कुछ खरीद लेते हैं, तो भी आप लेट्स का यूज करोगे, चलो, आओ, चलो, सब वही है, क्योंकि आपको इसमें बिल्कुल वर्ड टू वर्ड मीनिंग की जरूरत नहीं है, आपको इस प्रकार से यूज करना है। और देखिए, आओ सर से इस बारे में बात कर लें, है ना, बात कर ले या बात कर ले हैं, कर, कर लेते हैं। Let's talk to sir about it, let's talk, चलो बात करते हैं, टू सर यानी सर से, अबाउट इट यानी इसके बारे में, इसके बारे में या उसके बारे में। पास्ट में तो उसके इट का यूज होता है, इसके है तो इट में प्रेजेंट होता है, यानी इसके उसके दोनों के लिए इट का यूज करते हैं, लेकिन पास्ट प्रेजेंट के ऊपर डिपेंड करता है। और देखते हैं एक आध, अब देखिए, आओ हम अपना खुद का बिजनेस शुरू करें। चलो खुद का बिजनेस शुरू करते हैं, ऐसे बोलते हैं ना, चलो खुद का शुरू करेंगे यार, करते हैं, तो आप क्या बोलोगे, let start our own business. Let start, चलो शुरू करते हैं। लेट स्टार्ट यानी चलो शुरू करते हैं। अवर यानी हमारा, ओन खुद का, हमारा खुद का, बिजनेस यानी बिजनेस, व्यापार जिसे कहते हैं, खुद का व्यापार। तो क्लियर हो गया, let start our own business. अब देखते हैं, आओ न्यूज़पेपर पढ़ें या न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, समाचार पत्र जिसे कहते हैं, तो आप क्या बोलोगे, लेट्स रीड, चलो पढ़ते हैं, द न्यूज़पेपर, द न्यूज़पेपर समाचार पत्र, न्यूज़पेपर ही बोलिए आप। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। उसे इस कमरे में सोने दो। अब देखिए यहाँ पे आप देखेंगे, इससे पहले हमने लेट्स, लेट्स का यूज किए, यहाँ पे कॉमा लगा था और एस का यूज था, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे आप देखेंगे केवल लेट का यूज हो रहा है, लेट्स और लेट। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो लेट, केवल लेट का यूज हो रहा है, यहाँ पे कुछ चीज करने दो, कुछ चीज करने दो, जाने दो, खाने दो, दौड़ने दो, उसे वहां रहने दो, दो दो, वहां करते हैं, चलते हैं, खाते हैं, चलो ये दौड़ते हैं, मूवी देखते हैं, ते हैं, ते हैं आ रहा था, वहां पे कुछ चीज करते हैं, तो लेट्स का यूज किए। अब आप किसी को कुछ एडवाइस दे रहे हैं कि अरे उसे ऐसे करने दो, तो हम वहां पे लेट का यूज करेंगे। लेट, लेट्स नहीं, लेट। देखिए कहां से, हाँ यहां से, ये तो पुराना वाला है, चलो वहां चलें, लेट्स गो देयर, ये वही वाला है, चलो वहां चलते हैं या चले, तो लेट्स गो देयर। आप देखिए दो वाला, उसे इस कमरे में सोने दो, let him sleep in the room, let him sleep, उसे सोने दो, हिम यानी उसे, लेट हिम स्लीप, उसे सोने दो, इन दिस रूम, इस कमरे में, मुझे, मुझे इस बारे में सोचने दो। तो देखिए let me think about it, तो लेट का यूज करना है, फिर मी या फिर सब्जेक्ट जो है उसका यूज करना है, फिर बाद में वर्ब का। Let me think about it, let me think, मुझे सोचने दो, अबाउट इट, इसके बारे में। बच्चों को बाहर खेलने दो, लेट, पहले लेट का यूज करेंगे, ठीक है। लेट द चिल्ड्रन, बच्चों को, प्ले, खेलने दो, आउटसाइड यानी बाहर, let the children play outside, बच्चों को बाहर खेलने दो। और देखते हैं इसके बाद, नेहा को इस कॉलेज में पढ़ने दो, लेट, अब फिर subject, let Neha study, Neha को पढ़ने दो, इन दिस कॉलेज, इस कॉलेज में, इस प्रकार से होता है। अब देखिए, मुझे मेरा काम करने दो, let me, let me do, मुझे करने दो, क्या करने दो, मेरा काम, तो माई वर्क, मेरा काम, लेट मी डू, मुझे करने दो, माई वर्क, मेरा काम। अब आगे पीछे बोल दीजिए, मुझे मेरा काम करने दो। अब ऐसे नहीं बोलेंगे ना आप, my work let me do नहीं होगा, पहले आप लेट मी का यूज पहले करेंगे। अब देखिए, उसे यहां रहने दो, let him stay here, me यानी मुझे या मेरा, और उसे के लिए हम हिम का यूज कर रहे हैं, लेट हिम स्टे हियर।
उस लड़की को सवाल करने दो, उसे सवाल करने दो, सवाल पूछने दो, तो आप क्या बोलोगे? लेट दैट गर्ल, उस लड़की, तो आप लेट दैट गर्ल, उस लड़की को आस्क पूछने दो, अ क्वेश्चन सवाल, एक सवाल पूछने दो। और देखते हैं, उन्हें यहाँ आने दो, उन्हें यहाँ आने दो, let them come here, let them, them यानी उन्हें, लेट देम उन्हें, कम यानी आना, तो लेट देम कम उन्हें आने दो, कहाँ? हियर यानी यहाँ। उनके भाई को यह जॉब करने दो, let this brother do this job, let sorry his brother, his यानी उसके, क्योंकि भाई है उसका, लड़की होती तो हर ब्रदर ऐसे होता, लेट हिज ब्रदर उसके भाई को डू दिस जॉब या जॉब करने दो, डू यानी करना। अब इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, प्रीफर, वुड लाइक, बहुत सारा बचा है। मुझे डिनर कर लेने दो, लेट मी टेक डिनर। अब डिनर को टेक का यूज करते हैं, टेक डिनर। आप ईट डिनर बोलते हैं, लेकिन डिनर खाने दो की जगह हम लेने दो, डिनर करने दो, तो हम वहाँ पे टेक का यूज करते हैं, ईट डिनर का यूज नहीं करते, टेक का यूज करते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। उसी प्रकार से मेरी बहन को अब सोने दो, let my sister sleep now, now now यानी अब, लेट माई सिस्टर स्लीप, अब मेरी बहन को सोने दो। उसे बाहर मेरा इंतजार करने दो, let him wait for my, for me outside. ठीक है, लेट हिम वेट, उसे इंतजार करने दो, फॉर यानी के लिए, मी यानी मेरे, आउटसाइड यानी बाहर, मेरा इंतजार करने दो। उन्हें इस बारे में सोचने दो, let them think about it, let them think उन्हें सोचने दो, अबाउट यानी के बारे में, इट यानी इसके या उसके, उन्हें उसके बारे में सोचने दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब आते हैं हम सीधा प्रीफर वाले में आ जाते हैं। लेट और लेट्स का आपको समझ आ गया। लेट्स कब करते हैं? ता है, ती है, ते है वाले में कर, करते हैं, चलो दौड़ते हैं, भागते हैं। अब हम आते हैं यहाँ पे सीधा सीधा, जूम कर लेता हूँ। हाँ, प्रीफर। अब आप देखेंगे ये प्रीफर का यूज हम कर रहे हैं। प्रीफर यानी आप यूज कब करते हो कि आप कुछ चीज किसी से ज्यादा पसंद करते हो, कुछ काम चीज करना पसंद करते हो, तो आप वहाँ पे लाइक का यूज तो करते ही हैं, लेकिन प्रीफर उससे ज्यादा ये पसंद करता हूँ, चाय से ज्यादा कॉफी पसंद करता हूँ, दूध से ज्यादा दही पसंद करता हूँ, ठीक है, रोटी से ज्यादा चावल पसंद है, या फिर पढ़ने से ज्यादा लिखना पसंद है, गाने से ज्यादा नाचना पसंद है। तो आपको कुछ चीज ज्यादा पसंद करते हो किसी और चीज से कंपेयर करते हो, तो आप वहाँ पे प्रीफर का यूज करोगे। जैसे देखिए, तो वहाँ पे आपको टू का यूज करना है। देखिए, मैं चाय से ज्यादा कॉफी पसंद करता हूँ, ठीक है, चाय से ज्यादा कॉफी पसंद करता हूँ, तो क्लियर हो गया ना, इससे ज्यादा इसे पसंद करते हैं, तो आप प्रीफर का यूज करोगे। I prefer कॉफी टू टी। अब देखिए जिसे आप पसंद करते हो ना उसे आप पहले लिखोगे। कॉफी पसंद करते हो तो कॉफी को पहले लिखोगे, फिर टू का यूज करना है, फिर जिसे आप कम पसंद करते हो उसे बाद में लिखोगे। इस चीज का ध्यान देंगे। आप ऐसे नहीं बोलोगे I prefer tea to coffee, गलत हो जाएगा। फिर वो सेंटेंस क्या हो जाएगा, मैं कॉफी से ज्यादा चाय को पसंद करता हूं। नहीं, वैसे नहीं होगा। जिसे आप ज्यादा पसंद करते हो उसे आपको पहले लिखना है कॉफी, और जिसे कम पसंद करते हैं उसे टू लिखने के बाद उसे लिख देंगे। आगे देखते हैं, बहुत सारे हैं, फिर आपको समझ आएगा। देखिए, मैं मीट से ज्यादा मछली पसंद करता हूं। भाई मैं नहीं करता ना, ये सेंटेंस है, मैं शाकाहारी हूं, शुद्ध शाकाहारी। मैं मीट से ज्यादा मछली पसंद करता हूं, तो आई प्रिफर फिश। देखिए जो ज्यादा पसंद करते हैं उसे पहले लिखें, I prefer fish to meat, to लगा के जो आप कम पसंद करते हैं उसे बाद में लिख देंगे। अब आपको समझ आ गया, I prefer fish to meat. अब देखिए, मुझे इंग्लिश से अधिक हिंदी पसंद है। अब आपको हो सकता है हिंदी से ज्यादा इंग्लिश पसंद हो तो आप उसे आगे पीछे कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मुझे इंग्लिश से ज्यादा या अधिक हिंदी पसंद है, तो हिंदी पहले आएगा, इंग्लिश से बाद में आएगा। देखिए आई प्रिफर, इसे आपको पहले बोलना है, आई प्रिफर मुझे पसंद है क्या, हिंदी, हिंदी पसंद है टू इंग्लिश, इंग्लिश से ज्यादा, इस प्रकार से। अब देखिए, मैं हमेशा अकेले काम करना पसंद किया है, मैंने हमेशा अकेले काम करना पसंद किया है, या मैं अकेले काम करना पसंद करता हूं, तो आप क्या बोलोगे, आई हैव ऑलवेज, है ना, किया है दिया है तो हैव का यूज होता है। आई हैव ऑलवेज प्रिफर्ड, आप बोलोगे सर प्रीफर का यूज बोले थे, आई प्रीफर, यहाँ पे हैव प्रीफर्ड थर्ड फॉर्म क्यों आ गया, क्योंकि देखिए आप टेंस के हिसाब से, जिन्हें टेंस नहीं आता वो ज्यादा ध्यान मत दीजिए, इस, इस सेंटेंस को छोड़ सकते हैं आप लोग। टेंस में क्या होता है, दिया है, लिया है, चुका है, चुकी है में हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगता है, तो प्रीफर का थर्ड फॉर्म प्रीफर्ड है, तो यहाँ पे आई हैव है, है ना, आई और ऐसे हैव लिखा हुआ है, तो उसे हम शॉर्ट में आई ऐसे बोलते हैं, ठीक है। तो I have always prefer to work alone, मैंने हमेशा अकेले काम करना पसंद किया है, टू वर्क अलोन। आप देखते हैं आगे, मैं अकेला खाना पसंद करता हूं, तो यहाँ पे क्या आएगा, I prefer to eat alone, I prefer to eat alone. यहाँ पे दो कंपेयर नहीं दिया है, केवल बोल रहा है अकेला पसंद करता हूं, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आई प्रीफर टू ईट, मैं खाना पसंद करता हूं अलोन, इस प्रकार से। देखिए अब फिर वही वाला आ गया, मुझे रोटी से ज्यादा चावल पसंद है, तो चावल को राइस बोलते हैं, रोटी को ब्रेड लिखा हुआ है यहाँ पे, तो आप देखते हैं वैसी बनेगा, आई प्रीफर राइस, मुझे चावल ज्यादा पसंद है, टू ब्रेड, रोटी से, इस प्रकार से। और देखते हैं, मैं बोलने से ज्यादा सुनना पसंद करता हूं, आई प्रीफर लिसनिंग, सुनना पसंद करते हैं ना, तो लिसनिंग हो तो सुनना, आई प्रीफर लिसनिंग, मैं सुनना पसंद करता हूं बोलने से ज्यादा, टू स्पीकिंग, इस प्रकार से आई प्रीफर का यूज होगा। आगे देखते हैं, आजकल ज्यादा से ज्यादा लोग गांव के जीवन को शहर के जीवन से ज्यादा पसंद करते हैं। लंबा चौड़ा है, बना के देखते हैं। तो देखिए नाउ डे यानी आजकल के दिन को नाउ डे बोलते हैं। Now days more and more people, ज्यादा से ज्यादा लोग, मोर एंड मोर पीपल, ज्यादा से ज्यादा लोग प्रिफर है ना, पसंद करते हैं विलेज लाइफ यानी गांव के जीवन को टू सिटी लाइफ, शहर के जीवन से ज्यादा गांव के जीवन को पसंद करते हैं। अब आगे देखते हैं, उसे पढ़ने से ज्यादा पढ़ाना अच्छा लगता है। पढ़ने को हम, अ, रीडिंग बोलते हैं और पढ़ाने को टीचिंग बोलते हैं। तो देखिए उसे क्या अच्छा लगता है, पढ़ाना अच्छा लगता है, पढ़ाना तो टीचिंग पहले आएगा। देखिए ही prefer teaching, ही प्रीफर टीचिंग, उसे पढ़ाना पसंद है पढ़ने से ज्यादा टू रीडिंग। इस प्रकार से क्लियर। आगे बढ़ते हैं, मैं अकेले काम करना पसंद करता हूं। आई, ये तो हो गया है, ठीक है, शायद रिपीट हो गया है। I prefer to work alone. अब देखते हैं, यहां तक आपको प्रीफर का क्लियर हो गया, जो आप ज्यादा पसंद करते हैं उसे पहले लिखेंगे, फिर टू कम को पसंद करते हैं। और मैं करता हूं तो आई प्रीफर, तुम करते हो तो यू प्रीफर, वह करता तो ही प्रीफर्ड, इस प्रकार से। अब देखिए यहां पे क्या लिखा हुआ है, सॉरी, उसे, आ, पढ़ने से ज्यादा पढ़ाना अच्छा लगता था, क्या लिखा हुआ है, था, तो ही प्रिफर्ड। देखिए इसे मैंने धोखे में एकदम फ्लो में आते थे वैसे ही पढ़ दिया, ही प्रिफर्ड। तो आप बोलेंगे सर प्रीफर प्रीफर बोले थे अभी तक के, ही प्रीफर के जगह प्रिफर्ड क्यों आ गया, क्योंकि लगता था तो पास्ट टेंस प्रीफर का सेकंड फॉर्म लगेगा प्रिफर्ड, ईडी जुड़ जाएगा सेकंड फॉर्म में, बस ये है। क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, वुड लाइक टू का यूज करेंगे। आई वुड लाइक टू का यूज कर सकते हैं, चाहे you would like to, he would like to. तो देखते हैं कैसे बनेगा। चलिए देखते हैं वुड यू लाइक टू का यूज हम कब करते हैं। वुड लाइक टू, अब इसमें आई वुड लाइक टू हो सकता है, यू वुड लाइक टू हो सकता है। लाइक टू का मतलब होता है वुड लाइक टू यानी कुछ चीज करना चाहूंगा या कोई कुछ चीज करना चाहेगा, गा है ना, चाहता हूं नहीं आएगा, चाहेगा या चाहेगी या चाहेंगे, तो वहां पे वुड, क्योंकि वुड क्या है, विल का ही, अ, एक पास्ट फॉर्म है, will like to, would like to, would like to हो जाएगा। अब चलिए इसे बना के देखते हैं। आपको बस वुड लाइक टू को ध्यान देना है। देखिए मैं आपके घर जाना चाहूंगा, गा याद रखेंगे ना, कुछ चीज करना चाह रहे हैं, मैं आपके घर जाऊंगा नहीं बोल रहा है ना, इच्छा बता रहा है, कोई चीज करने की इच्छा बताते हैं, मैं ये करना चाहूंगा, मैं दौड़ना चाहूंगा, सोना चाहूंगा, इच्छा बताओगे तो आप वुड लाइक टू का यूज करेंगे। मैं आपके घर जाना चाहूंगा, आना चाहूंगा, आई वुड लाइक टू, मैं चाहूंगा, आई वुड लाइक टू, मैं चाहूंगा, क्या करना चाहूंगा, आना, तो come, I would like to come, मैं आना चाहूंगा आपके घर, योर होम हो गया। I would like to come your home, मैं आपके घर आना चाहूंगा। आप देखिए मैं जानना चाहूँगा तो I would like to know, यहाँ तक के देख लीजिए। मैं जानना चाहूँगा तो नो यानी जानना होता है, तो आई वुड लाइक टू पहले लिख दीजिए, आई वुड लाइक टू मैं चाहूँगा, क्या, टू नो, नो यानी जानना, I would like to know मैं जानना चाहूँगा, आखिर आपके पैसे कहाँ खर्च कर दिए, दैट की, where did you spend the money. तो ये अलग सेंटेंस हो गया, इसे आप चाहे तो अभी प्रैक्टिस कर सकते हो, नहीं तो नहीं भी कर सकते हो। फिलहाल अभी आई वुड लाइक टू का यूज करना है, I would like to know मैं जानना चाहूँगा। उसी प्रकार से मैं आपके लिए काम करना चाहूँगा तो I would like to do, I would like to do मैं काम करना चाहूँगा, दिस वर्क ये काम, फॉर यू आपके लिए। उसी प्रकार से मैं आपको स्टेज पर बुलाना चाहूँगा, I would like to invite you, invite करना आमंत्रित करना बुलाना, टू द स्टेज। फिर देखिए वो आपसे एक बार मिलना चाहेगी, वो चाहेगी मिलना, आई वुड लाइक टू नहीं आएगा, वो मिलना चाहेगी तो वो कौन है, लड़की है तो शी का यूज करेंगे, शी वुड लाइक टू, कोई चेंज नहीं होगा, बस ये आई के जगह शी हो गया, क्योंकि वो चाहेगी ना, मैं नहीं चाह रहा हूं, वो मिलना चाहेगी, तो शी वुड लाइक टू वो मिलना चाहेगी, टू मीट यानी मिलना, यू यानी आपसे, वंस यानी एक बार, यू वंस एक बार आपसे। अब यही भी होता वो आपसे मिलना चाहेगा, मानो लड़का है तो आप क्या बोलते हैं, he would like to meet you once, बस इतना होता। अब देखिए हम उसे कुछ देना चाहेंगे, मैं कुछ देना चाहूँगा, तो आप क्या बोलोगे, हम, हम की जगह वी का यूज करेंगे, we would like to, we would like to give यानी देना, हम देना चाहेंगे, क्या देना चाहेंगे, हर यानी उससे, लड़की है तो हर, लड़का है तो हिम, समथिंग यानी कुछ, we would like to give her something, हम उसे कुछ देना चाहेंगे। अब वहाँ पे देखिए कितना सारे यूज होते हैं, I would like to sing मैं गाना चाहूँगा, I would like to run मैं दौड़ना चाहूँगा, I would like to sleep मैं सोना चाहूँगा, I would like to dance मैं नाचना चाहूँगा, I would like to drive मैं ड्राइव करना चाहूँगा। तो देखिए कितना सारा चीज आप ऐसे बना सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद वुड लाइक टू का यूज अभी थोड़ा सा और बचा है, एक दो सेंटेंस बताया था, फिर अकॉर्डिंग टू का आएगा और एक दो बच्चा फिर आज की क्लास एंड कर देंगे। चलिए देखिए यहाँ पर भी वुड लाइक टू, मैं आपसे पाँच मिनट लेना चाहूँगा, I would like to take, take यानी होता है लेना, यू योर फाइव मिनट आपका पाँच मिनट, ठीक है। उसके बाद देखिए वो आपसे अकेले में मिलना चाहेगी, she would like to meet you in person, तो पर, पर्सन क्या होता है, सॉरी पर्सनल होता है, पर्सनल, पर्सनल यानी क्या होता है, अकेले में, तो पर्सनल होगा। मैं आईफोन 12 प्रो मैक्स लेना चाहूँगा, मैं लेना चाहें ले सकते हो, लेने चाहे में क्या होता है, भले लो चाहे मत लो, चाहने में क्या फर्क पड़ता है। तो देखिए I would like to buy मैं खरीदना चाहूँगा, लेना चाहूँगा ना खरीदना चाहूँगा, I would like to buy iPhone 12 pro max मैं खरीदना चाहूँगा। उसी प्रकार से मैं आपसे कुछ कहना चाहूँगा, I would like to say, I would like to say something, something यानी कुछ, टू यू यानी आपसे। अब ऐसी होता मैं तुमसे कुछ कहना चाहूँगा तो I would like to say something to you, आपसे या तुमसे, दोनों के लिए हम यू का यूज करेंगे। लेकिन ऐसे होता मैं उससे कुछ कहना चाहूँगा, मान लो लड़की है उससे कुछ कहना चाहूँगा, I would like to say something to her, इस प्रकार से। वो तुम्हें कॉल करना चाहेगी, she would like to call you. मैं जलेबी खाना चाहूंगा दही के साथ, ये अलग हो गया। I would like to eat jalebi, मैं जलेबी खाना चाहूंगा दही के साथ, विथ कर्ड, कर्ड यानी दही होता है। जलेबी को भी इंग्लिश में कुछ बोलते हैं, अभी ध्यान नहीं आ रहा है, आ, कुछ तो बोलते हैं, आप लोग नीचे कमेंट कर देंगे, मैं शायद कहीं पढ़ा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बढ़ते हैं अकॉर्डिंग टू का यूज करते हैं। क्या? अकॉर्डिंग टू का यूज करते हैं। अकॉर्डिंग टू यानी के अनुसार, मेरे अनुसार, तुम्हारे अनुसार, है ना, उसके अनुसार, मेरे पिताजी के अनुसार मैं सुंदर हूं, माँ के अनुसार मैं गधा हूं, उल्टा बोल दिया, ठीक है। ऐसे मान लीजिए बोलते हैं किसी के अनुसार, तो उसमें हम अकॉर्डिंग टू, अरे तेरे हिसाब से ऐसे बोलते हैं ना, तेरे हिसाब से मतलब मैं गधा हूं, उसे बोलते हैं अनुसार। अब नॉर्मल लैंग्वेज में तेरे हिसाब से ऐसे बोल देते हैं। अच्छा उसके हिसाब से तो मैं स्मार्ट हूँ, अच्छा तेरे हिसाब से तो मैं होशियार हूँ, वो हिसाब से क्यों हम अनुसार बोलते हैं। तो देखिए मेरे अनुसार तुम गलत हो, मेरे हिसाब से तो तुम गलत हो यार, तो अकॉर्डिंग टू मी यानी मेरे अनुसार, यू आर रॉन्ग, रॉन्ग यानी गलत, डब्ल्यू साइलेंट होता है लेकिन लिखते जरूर है। अब देखिए तुम्हारे अनुसार मैं बुरा हूं, अकॉर्डिंग टू यू, अकॉर्डिंग पहले लिखे, देखिए अकॉर्डिंग यूज पहले करना है, अकॉर्डिंग टू यू तुम्हारे अनुसार, मेरे अनुसार तो अकॉर्डिंग टू मी, तुम्हारे अनुसार अकॉर्डिंग टू यू, ये मी, यू, हिम है ना, राहुल, नेम वेम के साथ बदलते आएगा। I am bad, मैं बुरा हूं, उसके अनुसार, अब लड़का है तो हिम का यूज करेंगे, लड़की है तो हर का यूज करेंगे। उसके अनुसार हम उसके दुश्मन हैं, अरे यार उसके हिसाब से तो हम लोग उसके दुश्मन हैं, तो आप क्या बोलोगे, अकॉर्डिंग टू हिम, उसके अनुसार, अब ये लड़का है पुरुष है, हिम का यूज किएंगे, according to him we are his enemies, हम हैं उसके शत्रु, दुश्मन, एनिमीज को शत्रु कहते हैं। अब देखिए मेरे मार्कशीट के अनुसार मेरा जन्मदिन 10 मार्च है, भाई मेरे मार्कशीट के हिसाब से तो 10 मार्च है, तो आप क्या बोलोगे, अकॉर्डिंग टू माई मार्कशीट, क्योंकि मेरे मार्कशीट के अनुसार, ना मेरे अनुसार ना तुम्हारे अनुसार ना किसी के अनुसार, मेरे मार्कशीट के अनुसार, तो according to my marksheet my birthday is tenth March, actually मेरा बर्थडे है। अब देखिए मेरी माँ के अनुसार मैं उसका प्यारा बेटा हूं, सबकी माँ के अनुसार रहते हैं, तो क्या बोल रहे हैं, मेरी माँ के अनुसार मैं उसका प्यारा बेटा हूं, तो अकॉर्डिंग टू माई मदर, मेरी माँ के अनुसार, I am her beloved son, beloved यानी होता है प्यारा प्रिय, सन यानी बेटा, ठीक है। मेरी माँ तो अभी नहीं रही, दो साल हो गए, लेकिन फिर भी हमेशा से उनका प्यारा बेटा था और हमेशा रहूंगा जहां पे भी है, अभी भी प्यार करती है। तो देखिए अकॉर्डिंग टू माई मदर, मेरी माँ के अनुसार, बिलवेड याद रखेंगे, प्यारा प्रिय को बिलवेड कहते हैं। राहुल के अनुसार मैं, ठीक है यहाँ पे आएगा मैं उसका सबसे अच्छा दोस्त हूं, ये सब मैंने ही लिखा है ना, इसलिए आगे पीछे आगे कुछ कई बार टाइपिंग प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया, कोई बुक में नहीं मिलने वाला, इस प्रकार का सेंटेंस नहीं मिलने वाला, आपको अलग अलग बने मिल जाएंगे। राहुल के अनुसार मैं उसका सबसे अच्छा दोस्त हूं, अकॉर्डिंग टू राहुल, राहुल के अनुसार I am his best friend, his क्यों बोला, क्योंकि उसका लड़का है, तो I am his best friend. अब लड़की होती है तो I am हर बेस्ट फ्रेंड उसका अच्छा दोस्त, इस प्रकार से। अब देखिए, संविधान के अनुसार हमें बोलने का हक है। जी हाँ बिल्कुल बोल सकते हैं, स्वतंत्र है, लेकिन कई लोग कुछ ज़्यादा ही बोल देते हैं तो अलग हो जाता है। संविधान के अनुसार हमें बोलने का हक है। According to the constitution constitution मतलब क्या होता है? देखिए कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन यानी होता है संविधान। According to the constitution we have the right हमारे पास अधिकार है, यानी कुछ चीज़ होना टू स्पीक यानी बोलने का बोलने का अधिकार है। मौसम के अनुसार आज बारिश होगी, मौसम के अनुसार तो according to the weather weather यानी होता है मौसम according to the weather weather के अनुसार today it will rain today it will rain आज बारिश होगी। तो ये आपने देखा, क्या देखा आपने? के अनुसार। अब लास्ट बचा है, हम देखते हैं इन फ्रंट ऑफ़ का यूज़ इस इस टाइप से और भी बहुत सारे भी लाने वाला हूँ। अभी हम देखते हैं इन फ्रंट का यूज़ इन फ्रंट यानी होता है किसी के सामने, किसी के भी सामने तो उसे हम इन फ्रंट ऑफ़ का यूज़ करते हैं। In front of in front चलिए देखते हैं इसका यूज़ मेरे घर के सामने दुकान है तो there is a shop there is a shop एक शॉप है। In front of my house मेरे घर के सामने इन फ्रंट उसी प्रकार से सबके सामने उसने मुझे पीटा। ही बीट मी उसने मुझे पीटा। In front of everyone in front of everyone सभी के सामने पीछा। स्कूल के सामने ही गार्डन है। There is a garden in front of the school in front of the school आपको किसी को पता बताना होता है ना, अरे मेरे घर का सामने मतलब मेरा घर मंदिर के सामने है तो my home is in front of the temple अब ऐसे करके बोल सकते हैं ना, इसलिए ये सब चीज़ याद करना ज़रूरी है। उसी प्रकार से पिताजी ने मुझे माँ के सामने डांटा, किसी के सामने तो देखिए डैड या फादर स्कॉल्डेड मी स्कॉल्डेड यानी होता है डांटना स्कॉल्डेड मी मुझे डांटा इन फ्रंट ऑफ़ यानी सामने मॉम माँ के सामने पिता ने मुझे डांटा। मेरे सामने तुम्हारी कोई औकात नहीं you have no place in front of me place औकात के प्लेस यूज़ करते हैं इन फ्रंट ऑफ़ मी मेरे सामने कोई औकात नहीं। पूजा ने सबके सामने बहुत अच्छा गाना गाया, सबके सामने तो पूजा सैंग, क्योंकि गाना गाया तो पास्ट टेंस है तो पूजा सिंह नहीं होगा, Pooja sang. Pooja sang a very nice song बहुत अच्छा गाना। इन फ्रंट ऑफ़ एवरीवन सभी के सामने अच्छा गाना गाया। उसके बाद देखिए, क्या तुम सबके सामने डांस कर सकते हो या नाच सकते हो? कैन यू डांस क्या तुम नाच सकते हो? In front of everyone in front of everyone हर किसी के सामने क्या आप नाच सकते हो? आखिरी आखिरी सेंटेंस मेरे सामने बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी है। I have a big problem मेरे सामने बहुत बड़ी समस्या है। In front of me in front of me तो इस प्रकार से आपने देखा यहाँ पे लेट लेट्स अकॉर्डिंग टू है ना? और उसके बाद वुड वुड लाइक टू का यूज़ हमने देखा। और हमने देखा इन फ्रंट ऑफ यू का, और इसके अलावा हमने और क्या देखा? जी हाँ, इतना तो हमने देखा है आज। वुड लाइक का, प्रीफर का यूज हमने देखा, वो बोल रहा था मैं। तो बताएंगे इस प्रकार के पैटर्न से यदि आप याद करना, याद करना क्या है, यदि प्रैक्टिस करना आप शुरू करते हैं तो आपको बहुत सारे इस प्रकार से सेंटेंस याद नहीं करना पड़ेगा। आप एक दो सेंटेंस आपको समझ आ गया कि कैसे बनाना है, इन फ्रंट का यूज या would I would like to का यूज करना है आपको, या आपको मैंने बताया इसके अलावा बहुत सारे लेट्स और लेट का, तो आप उसका बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं, है ना। जैसे बोले लेट्स गो, चलो यहां से चलते हैं, तो लेट्स ईट, चलो खाते हैं, लेट्स सिंग, चलो गाते हैं, लेट डांस, चलो नाचते हैं। इस प्रकार का प्रैक्टिस आप करते रहिए। आप बार बार खुद से बोलिए, आईने के सामने बोलिए, गलत बोलिए, जैसे बोलिए, आप बोलते बोलते आपकी आदत होती जाएगी, बाद में गलती आपको जो वीडियो बाद में देखेंगे आपको समझ आएगा अच्छा मैंने गलत बोला है। तो ये थी आज की क्लास। आपको क्लास कैसे लगी, समझाने का तरीका कैसे लगा, थोड़ा भी पसंद आया तो प्लीज लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। स्क्रीनशॉट आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा और उसका लिंक नीचे है, नहीं तो टेलीग्राम में जाकर vishnu atp सर्च करेंगे। चैनल पे नए हैं तो आप, आप vishnu atp आपको दिख रहा होगा, तो वहां पे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा के ऑल को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली मेरी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।